नमस्कार, मैं हूं सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. Haryana के पांच जिलों में सीईटी एग्जाम सेंटर नहीं, नकल की वजह से नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने इनकार किया। पाँच और छह नवंबर को होगी परीक्षा। Haryana के पांच जिलों में सबसे ज्यादा नकल होती है। कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी सीईटी करा रही नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यानी एनटीए ने इस कारण से इन जिलों में एग्जाम सेंटर बनाने से मना कर दिया है। इन जिलों में रोहतक, जींद, नूंह, दादरी और झज्जर शामिल है। वहीं सीएम मनोहर लाल खट्टर ने कहा है कि हमारी जांचों में भी इन जिलों में नकल होने के सबसे ज्यादा मामले सामने आए हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने बताया कि पाँच और छह नवंबर को परीक्षा है। इस बार एनटीए को परीक्षा कराने की जिम्मेदारी दी गई है। दो शिफ्टों में परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। परीक्षा का परिणाम भी जल्द आ जाएगा। उन्होंने बताया कि डेढ़ महीने के भीतर ही परीक्षा परिणाम जारी कर दिया जाएगा। Haryana एसएससी ने अहम सूचना जारी की है। Haryana एसएससी की ओर से कहा गया है कि एग्जाम की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। अभ्यर्थी दो नवंबर को अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही इसी दिन परीक्षा केंद्र भी अलॉट कर दिए जाएंगे। अभी यह परीक्षा ग्रुप सी के लिए ली जा रही है, जिसके बाद ग्रुप डी के लिए अलग से परीक्षा होगी। Haryana पंचायत चुनाव 2022 अपडेट, 6020 ईवीएम स्ट्रांग रूम में जमा। इलेक्शन कमिश्नर बोले अब सरपंची के लिए करें वोटिंग। Haryana में पंचायत चुनाव के पहले चरण का मतदान पूरा हो चुका है। सूबे के नौ जिलों में सत्तर दशमलव सात फीसदी वोटिंग हुई है। मतदान के बाद 6020 ईवीएम स्ट्रांग रूम में पहुंचा दी गई है, जहां कड़े सुरक्षा के इंतजाम किए गए हैं। नतीजे सत्ताईस नवंबर को मतगणना के बाद घोषित किए जाएंगे। राज्य निर्वाचन आयुक्त धनपत सिंह ने बताया कि पहले चरण का चुनाव शांतिपूर्ण संपन्न होने पर सभी मतदाताओं को बधाई दी है। उन्होंने कहा है कि अब दो नवंबर को सरपंची के लिए वोट दें, इनके नतीजे उसी दिन घोषित कर दिए जाएंगे। उन्होंने अपील किया कि मतदाता चुनाव में अच्छी छवि वाले कैंडिडेट को वोट डालें। बीजेपी जेजेपी की रैली में दुष्यंत के सीएम आया के नारे, डिप्टी सीएम ने आदमपुर में किया भव्य बिश्नोई का प्रचार, पहली बार पहुंचे। Haryana में हिसार में आदमपुर उपचुनाव को लेकर बालसमंद में डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने जनसभा को संबोधित किया। दुष्यंत चौटाला ने अपने भाषण में जहां भव्य बिश्नोई को जिताने की अपील की और वहीं सरकार की उपलब्धियां भी गिनाई। इतना ही नहीं, दुष्यंत के संबोधन से पहले शहरी निकाय मंत्री कमल गुप्ता और कुलदीप के समक्ष जजपा कार्यकर्ताओं ने आया आया सीएम आया के नारे लगाए। साथ ही युवा मुख्यमंत्री जिंदाबाद के नारे लगाए गए। इतना ही नहीं, दुष्यंत चौटाला ने अपने भाषण में हिसार और आदमपुर के पुराने चुनाव में चौधरी भजनलाल परिवार की जीत और हार का भी जिक्र किया। कांग्रेस और भूपेंद्र हुड्डा पर कटाक्ष किया, परंतु कांग्रेस उम्मीदवार जेपी पर किसी प्रकार का कोई कटाक्ष नहीं किया। प्रदेश के राजनीति इतिहास में यह पहला मौका है जब आदमपुर उपचुनाव में चौधरी भजनलाल की तीसरी और चौधरी देवीलाल की चौथी पीढ़ी एक साथ मंच पर हो। रणजीत सिंह के बाद दुष्यंत चौटाला ने भव्य बिश्नोई के लिए मंच से वोट मांगे।
दिल्ली महिला आयोग चेयरपर्सन को डेरे का जवाब, राम रहीम के खिलाफ साजिश रची जा रही, मालीवाल को धमकाने का आरोप लगाया था। डेरा सच्चा सौदा मैनेजमेंट ने दिल्ली महिला आयोग की चेयरपर्सन स्वाति मालीवाल को जवाब दिया है। डेरे का कहना है कि डेरा मुखी राम रहीम के किसी अनुयायी ने मालीवाल को धमकी नहीं दी है। कुछ लोग डेरा सच्चा सौदा और डेरा मुखी राम रहीम को बदनाम करने की साजिश रच रहे हैं। डेरा श्रद्धालुओं के किसी को धमकी देने की बात बिल्कुल गलत है। डेरा प्रेमियों ने किसी को कुछ नहीं कहा है। अगर कोई असामाजिक तत्व ऐसा कर रहे हैं तो हम प्रशासन से मांग करते हैं कि ऐसे लोगों की उच्च स्तरीय जांच कराकर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। डेरा सच्चा सौदा के प्रवक्ता जितेंद्र खुराना का कहना है कि डेरा प्रमुख द्वारा महिला उत्थान के लिए कई कार्य किए जा रहे हैं। वह चाहे कन्या भ्रूण हत्या को रोकना हो या फिर दहेज प्रथा जैसी कुरीतियों को समाज से दूर भगाना हो, डेरे के श्रद्धालुओं के द्वारा कुछ ऐसा काम करना तो दूर सोच भी नहीं सकते। यह तो असामाजिक तत्वों द्वारा डेरा व डेरा प्रमुख की छवि को खराब करने की साजिश रची जा रही है, जिसकी डेरा सच्चा सौदा घोर निंदा करता है। Haryana के फतेहाबाद में बढ़ी पराली जलाने की घटनाएं, क्षेत्र में बढ़ा प्रदूषण का लेवल, 100 किसानों पर दो लाख बावन हजार रुपए का लगा जुर्माना। Haryana के फतेहाबाद क्षेत्र में पराली जलाने की घटनाएं लगातार बढ़ती जा रही हैं। प्रशासन लगातार किसानों के चालान कर रहा है, जबकि किसान विरोध जताते हुए खुलेआम पराली जला रहे हैं। हालात ये हो गए हैं कि किसान अब प्रशासन से सीधे टकराव ले रहे हैं। पराली जलाने से जिले का एयर क्वालिटी इंडेक्स भी खतरनाक स्तर यानी ढाई सौ के पार निकल गया है। पिछले वर्ष की तुलना में इस बार पराली जलाने की लोकेशन ज्यादा सामने आई है। पिछले साल इकतीस अक्टूबर तक दो सौ चौवन लोकेशन ट्रेस की गई थी, जबकि इस बार दो सौ उन्यासी लोकेशन सामने आ चुकी हैं। प्रशासन दावा कर रहा है कि उनके पास सुपर सीडर और बेलर्स की कमी नहीं है, तो वहीं किसान कह रहे हैं कि उन्हें मशीनें नहीं मिल पा रही हैं, गेहूं बिजाई सिर पर है, इसलिए वे मजबूरन आग लगा रहे हैं। आदमपुर उपचुनाव की मतगणना तेरह राउंड में होगी, काउंटिंग के लिए लगाई जाएंगी चौदह टेबल। Haryana के हिसार के आदमपुर विधानसभा निर्वाचन क्षेत्र में तीन नवंबर को होने वाले उपचुनाव की मतगणना छह नवंबर को सुबह आठ बजे महावीर स्टेडियम स्थित बॉक्सिंग हॉल में की जाएगी। यह जानकारी बरवाला के एसडीएम एवं मतगणना के नोडल अधिकारी अश्वीर नैन ने मतगणना रिहर्सल के दौरान दी। मतगणना की दूसरी रिहर्सल पांच नवंबर को आयोजित की जाएगी। मतगणना दो चरणों में की जाएगी, जिनमें पहले चरण में पोस्टल बैलेट तथा दूसरे चरण में ईवीएम के मतों की गणना की जाएगी। मतगणना के लिए चौदह टेबल लगाई जाएंगी तथा तेरह राउंड में मतों की गणना पूरी की जाएगी। मतगणना के लिए प्रत्येक टेबल पर काउंटिंग सुपरवाइजर, काउंटिंग असिस्टेंट तथा माइक्रो ऑब्जर्वर की ड्यूटी लगाई जाएगी। प्रत्येक राउंड की मतगणना के दौरान प्रत्येक उम्मीदवार के पक्ष में डाले गए मतों की गणना दर्ज करनी होगी। किसानों से पराली खरीदेगी Haryana सरकार, एमएसपी तय करने के लिए कमेटी हुई गठित। पराली जलाने की घटनाओं पर रोक के लिए Haryana सरकार किसानों की पराली की खरीद करेगी। प्रदेश सरकार ने पराली के बहुउपयोग तथा उसका न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी तय करने के लिए एक उच्च स्तरीय कमेटी बनाई है। कमेटी अगले दो से तीन माह में अपनी रिपोर्ट देगी। कमेटी की जो भी सिफारिशें होंगी उन्हें धान के अगले सीजन से लागू किया जाएगा। प्रदेश में हर सीजन में लगभग करीब चालीस लाख टन पराली निकलती है, जिनमें से अब तक पंद्रह लाख टन पराली का उपयोग अभी हो रहा है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने सोमवार को दावा किया कि प्रदेश में पराली जलाने की घटनाओं में पिछले साल की अपेक्षा इस बार पच्चीस प्रतिशत तक कमी आई है, जबकि पंजाब में पराली जलाने की घटनाएं बढ़ी हैं।
मनोहर लाल ने दावा किया कि Haryana सरकार काफी हद तक अपने राज्य के किसानों को पराली न जलाने के प्रति जागरूक करने में कामयाब हो पाई है। अंतर्राज्यीय मेले के लिए भव्य रूप से सजकर तैयार हुआ धार्मिक एवं ऐतिहासिक तीर्थ स्थल श्री कपाल मोचन। उत्तर भारत के सिंधुवन में स्थित श्री कपाल मोचन तीर्थ स्थल पर आयोजित होने वाले पाँच दिवसीय अंतर्राज्यीय मेले के लिए प्रशासन ने सभी तरह के इंतजाम पूरे कर लिए हैं। तीर्थ स्थल को भव्य रूप से सजा दिया गया है। तीनों पवित्र सरोवरों में पवित्र जल भर दिया गया है और पूरे तीर्थ स्थल को रंग रोगन कर आकर्षक रूप से सजाया गया है। प्रशासन का अनुमान है कि पिछले साल की भांति इस बार भी मेले में पंजाब, Haryana, हिमाचल व उत्तर प्रदेश समेत करीब आठ से दस लाख श्रद्धालु पहुंचकर पवित्र सरोवरों में स्नान करेंगे। श्रद्धालुओं के ठहरने, खाने समेत अन्य तमाम तरह की सुविधाएं मुहैया करवाई जाएंगी। मेला प्रशासन अंतर्राज्यीय मेले का भव्य रूप से मनाए जाने को लेकर पूरी तरह दिन रात तीर्थ स्थल पर श्रद्धालुओं की सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए कार्य कर रहा है। अफवाहों पर ध्यान न दें, निर्धारित समय पर होगा सीईटी का एग्जाम। 2 नवंबर से डाउनलोड होंगे एडमिट कार्ड। सोशल मीडिया पर सीईटी परीक्षा कैंसिल होने का एक फर्जी नोटिस घूम रहा है। अभ्यर्थी इस नोटिस के बहकावे में न आए, यह पूरी तरह से फेक यानी फर्जी है। स्पष्ट किया जाता है कि कॉमन पात्रता परीक्षा 5 और 6 नवंबर 2022 को अपने पूर्व निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार आयोजित की जाएगी। वहीं सीईटी परीक्षा को लेकर Haryana कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी ने कहा है कि निर्धारित समय पर सीईटी का एग्जाम होगा। 2 नवंबर से एडमिट कार्ड डाउनलोड किए जा सकेंगे। बता दें कि इस परीक्षा के लिए ग्यारह लाख छत्तीस हजार आठ सौ चौहत्तर अभ्यर्थियों ने अपना रजिस्ट्रेशन करवाया है। सीईटी परीक्षा के लिए चंडीगढ़ समेत Haryana के 17 जिलों में इसके लिए परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। परीक्षा सुबह और शाम दो शिफ्टों में आयोजित की जाएगी। रोहतक, जींद, नूंह, दादरी और झज्जर जिलों में एग्जाम सेंटर नहीं होंगे। Haryana एसएससी ने पत्र जारी कर जानकारी दी है कि जिन अभ्यर्थियों द्वारा फॉर्म भरते वक्त फोटो ब्लर या गलत या फिर साइज अधिक अपलोड किया गया होगा, उनके फॉर्म रद्द हो सकते हैं। ऐसे में बोर्ड ने कहा है कि परीक्षार्थी 1 नवंबर यानी आज शाम 5 बजे तक अपना फॉर्म सही करके अपडेट कर दें, नहीं तो फॉर्म रद्द हो जाएंगे। बोर्ड ने पत्र में उन अभ्यर्थियों के रजिस्ट्रेशन नंबर भी जारी किए हैं। पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव तैयार हुआ असली जंगी मैदान, सिंबल के साथ प्रत्याशी बजाएंगे बिगुल। पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव के लिए असली जंग का मैदान 31 अक्टूबर को नाम वापसी के बाद बचे हुए प्रत्याशियों को चुनाव चिन्ह मिलने के साथ तैयार हो गया है। इसके बाद जिला परिषद और प्रत्याशियों के लिए एक सप्ताह और पंच सरपंच पदों के प्रत्याशियों के लिए 10 दिन तक धुआंधार प्रचार करने का मौका मिल गया है। चुनाव आयोग की ओर से जिला परिषद प्रत्याशियों के लिए 43, पंचायत समिति और सरपंचों के लिए 30-30 तथा पंचों के लिए 18 चुनाव चिन्ह तय किए गए हैं। इन्हीं में से अल्फाबेटिकल तरीके से नाम के अनुसार चुनाव निशान आवंटित किए गए हैं। सोमवार को शाम 3 बजे तक नाम वापसी की प्रक्रिया पूरी होते ही प्रत्याशियों की अंतिम सूची जारी कर दी गई है।
एम्स दिल्ली ने आमजन को दी बड़ी राहत, मुफ्त में ओपीडी रजिस्ट्रेशन के साथ तीन सौ रुपए तक जांच होगी फ्री। अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान नई दिल्ली ने आमजन को राहत पहुंचाने वाले कई बड़े फैसले लिए हैं। एम्स प्रशासन ने एक बड़ा ऐलान करते हुए कहा है कि अस्पताल में इलाज के लिए आने वाले लोगों का आउट पेशेंट डिपार्टमेंट का निःशुल्क यानी फ्री रजिस्ट्रेशन किया जाएगा। प्रशासन का कहना है कि दो अक्टूबर यानी मंगलवार सुबह से यह व्यवस्था लागू हो जाएगी। बता दें कि एम्स प्रशासन ने मरीजों से ओपीडी शुल्क के रूप में ली जाने वाली दस रुपए की फीस को भी समाप्त कर दिया है। अब लोगों को रजिस्ट्रेशन के लिए किसी भी तरह का शुल्क नहीं देना होगा। ओपीडी रजिस्ट्रेशन मुफ्त करने के साथ ही एम्स प्रशासन की ओर से एक और बड़ा फैसला लिया गया है। इसके तहत अब एम्स में तीन सौ रुपए तक की जांच सुविधा भी निःशुल्क यानी फ्री उपलब्ध कराई जाएगी। यह निर्णय भी मंगलवार यानी दो अक्टूबर से प्रभावी होगा। एम्स प्रशासन के इन फैसलों से ऐसे लोगों को राहत मिलेगी जो बेहद गरीब परिवार से आते हैं। एम्स में दो नवंबर से ही सीटी स्कैन और एमआरआई जांच का डाटा भी ऑनलाइन कर दिया जाएगा। आदमपुर उपचुनाव के दौरान कांग्रेस पार्टी ने किया बड़ा ऐलान, Haryana में सरकार बनी तो देंगे 300 यूनिट फ्री बिजली। Haryana के आदमपुर उपचुनाव में बस कुछ ही दिन शेष रह गए हैं। यहाँ तीन अक्टूबर को वोटिंग होगी और छह नवंबर को रिजल्ट घोषित कर दिया जाएगा। ऐसे में सभी पार्टियां अपने अपने प्रत्याशी के पक्ष में जोरों शोरों से प्रचार कर रही हैं। इसी कड़ी में आदमपुर उपचुनाव के लिए कांग्रेस प्रत्याशी जयप्रकाश उर्फ जेपी के लिए प्रचार करने पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा हल्के के गाँव ढाणी मोहम्मदपुर में पहुंचे। यहाँ उन्होंने पिछड़ा वर्ग सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि Haryana की गठबंधन सरकार ने इस वर्ग के हितों पर डाका डालने का काम किया है। पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि हमारी सरकार ने पिछड़ा वर्ग, दलित वर्ग, मजदूर, व्यापारी और किसानों के हित में अनेक कल्याणकारी योजनाएं क्रियान्वित की थी, लेकिन बीजेपी सरकार ने आते ही इन योजनाओं को बंद कर दिया। बीजेपी ने बुढ़ापा व विधवा पेंशन, बच्चों की छात्रवृत्ति व पीला कार्ड जैसी योजनाएं बंद कर दलित व पिछड़ा वर्ग समाज के हितों को ठेस पहुंचाने का काम किया है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने एक बड़ी घोषणा करते हुए कहा कि Haryana में कांग्रेस की सरकार बनने पर तीन सौ यूनिट बिजली फ्री दी जाएगी। उन्होंने कहा कि किसानों की फसलें न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी एमएसपी पर खरीदी जाएंगी और उन्हें बोनस भी दिया जाएगा। प्रदेश की सुरक्षा व्यवस्था को मजबूत बनाने के लिए पुलिस कर्मियों की भर्ती भी की जाएगी। बिजली सब्सिडी से लेकर रसोई गैस तक एक नवंबर यानी आज से बदल रहे हैं कई नियम, आमजन पर पड़ेगा इनका सीधा असर। आज से नवंबर महीने की शुरुआत हो रही है। नवंबर महीने की पहली तारीख से कुछ नियमों में बदलाव होने जा रहे हैं। इनमें से ज्यादातर बदलाव आपकी सुविधा में इजाफा करेंगे, तो वहीं कुछ ऐसे बदलाव भी होंगे जिनका सीधा असर आपकी जेब पर पड़ेगा। एक नवंबर यानी आज से एलपीजी सिलेंडर की बुकिंग के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा। गैस की डिलीवरी के समय आपको यह ओटीपी बताना होगा, तभी आपको सिलेंडर मिल पाएगा। सरकार ने गैस की कालाबाजारी को रोकने के लिए यह नियम लागू किया है। वहीं एक नवंबर यानी आज से सिलेंडर के दाम में भी बदलाव देखने को मिल सकता है। वहीं जीएसटी रिटर्न में बदलाव के तहत अब पांच करोड़ रुपए से कम टर्नओवर वाले करदाताओं को जीएसटी रिटर्न में चार अंकों का एचएसएन कोड लिखना अनिवार्य होगा। इससे पहले दो अंकों का एचएसएन कोड डालना होता था। वहीं प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत मिलने वाली बारहवीं किस्त का लाभ मिलने से पहले बड़ा बदलाव किया गया है। अब लाभार्थी किसान पोर्टल पर जाकर आधार नंबर से अपना स्टेटस चेक नहीं कर पाएंगे। इस पोर्टल पर किसानों को अपना स्टेटस चेक करने के लिए अब अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर का इस्तेमाल करना होगा। वहीं बीमा नियामक इरडा ने गैर जीवन बीमा पॉलिसी खरीदने पर केवाईसी अनिवार्य कर दिया है। अब तक यह केवल जीवन बीमा के लिए अनिवार्य था और गैर जीवन बीमा जैसे स्वास्थ्य और वाहन बीमा में एक लाख रुपए से अधिक के क्लेम की स्थिति में ही जरूरी था, लेकिन एक नवंबर से केवाईसी सबके लिए आवश्यक कर दिया गया है। वहीं राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में बिजली सब्सिडी का लाभ उठाने के लिए एक नवंबर यानी आज से नए नियम का पालन करना होगा। अगर आप बिजली सब्सिडी का लाभ उठाना चाहते हैं तो आपको एक नवंबर यानी आज से इसके लिए रजिस्ट्रेशन कराना होगा, अन्यथा 200 यूनिट तक मिलने वाली मुफ्त यानी फ्री बिजली की सुविधा बंद हो जाएगी। फिर से महंगा होगा जियो का रिचार्ज, बढ़ सकते हैं इनके दाम। रिलायंस जियो अपने ग्राहकों पर महंगे रिचार्ज प्लान का बोझ डाल सकती है। रिलायंस जियो रिचार्ज प्लान में 20 से लेकर 25 फीसदी तक का इजाफा कर सकती है। मतलब अगर रिलायंस जियो प्रीपेड प्लान में 20 फीसदी की बढ़ोतरी करती है तो तीन सौ रुपए वाले रिचार्ज पिचहत्तर रुपए बढ़कर तीन सौ पिचहत्तर रुपए का हो जाएगा। इसी तरह पाँच सौ रुपए वाले रिचार्ज प्लान छह सौ पच्चीस रुपए का हो जाएगा। इसी तरह एक हजार रुपए वाले प्रीपेड प्लान दो सौ पचास रुपए बढ़कर बारह सौ पचास रुपए के हो जाएंगे। बता दें कि रिलायंस जियो साल दो हजार बाईस दो हजार तेईस दूसरी तिमाही में टैरिफ प्लान में बीस फीसदी का इजाफा कर सकती है। कहा जा रहा है कि टेलीकॉम इंडस्ट्री के लिए नेटवर्क और स्पेक्ट्रम में निवेश करने के लिए प्रति यूजर औसत रेवेन्यू में बढ़ोतरी करना आवश्यक हो जाता है। अगर ऐसा नहीं होता है तो टेलीकॉम सर्विस की क्वालिटी खराब होने की संभावना है। इस महीने 3000 अंक से ज्यादा चढ़ा सेंसेक्स, आखिरी दिन सात सौ छियासी अंक चढ़कर साठ हजार के पार निकला। ग्लोबल मार्केट से मिले पॉजिटिव संकेतों का असर भारतीय शेयर बाजार पर भी दिखाई दिया। हफ्ते के पहले कारोबारी दिन सेंसेक्स साठ हजार तो वहीं निफ्टी अठारह हजार को पार पहुंच गया। सेंसेक्स सात सौ छियासी अंक बढ़कर साठ हजार सात सौ छियालीस पर बंद हुआ तो वहीं निफ्टी भी दो सौ पच्चीस अंक की तेजी के साथ अठारह हजार बारह के स्तर पर पहुंच गया। ऑटो, आईटी, फार्मा सेक्टर में खरीदारी से बाजार में तेजी दिखाई दी। अकेले इसी महीने की बात करें तो सेंसेक्स तीन हजार अंक अधिक चढ़ा है। तेरह सितंबर के बाद निफ्टी अठारह हजार के पार पहुंचा है। वहीं सराफा बाजार की बात करें तो सोने और चांदी में गिरावट देखने को मिली है। चौबीस कैरेट सोना पचास हजार चार सौ अस्सी रुपए प्रति दस ग्राम पर बंद हुआ। चांदी की बात करें तो ये सत्तावन हजार तीन सौ पचास रुपए प्रति किलोग्राम के स्तर पर पहुंच गई है। रुपया डॉलर के मुकाबले इकतीस पैसे कमजोर होकर बयासी रुपए अठहत्तर पैसे के स्तर पर पहुंच गया है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।